नमस्कार दोस्तों आज हम जौनपूर जिले के छह तहसील में से एक तहसील जो काफी प्रसिद्ध है जिसे हम मणियाओं के नाम से जानते हैं और मेंगनेट सिटी मणियाओं बे कहते हैं यहां पर अचिन मन्दीर है जिसके चुटका दिवी के नाम से चंडिका दिवी के नाम से जणा जाता है तो आज हम चलते हैं चुटका दिवी का दृसन करने और आप सभी को कराने चलिए दोस्तों कि यह मंदिर नगर के पूर दिशा में स्थित है जिसे चुटका दिवी के नाम से जाना रहता है जो माता दुर्गा जी का ही एक स्वरूप है कि यहां का द्रिश से भी काफी मनमुहक है आप देख सकते हैं बस हम पहुंचने वाले हैं कि हम पहुंच गये हैं माताजी के मंदिर के पास अब दोस्तों प्राचीन काल में यह भी कहा जाता है कि यहां पर एक रिशी रहा करते थे जिसे मांडो रिशी कहते थे जो माताजी के परम भक्त थे यहां पर अनेक छोटे बड़े मंदिर है जो देखने में भी काफी खुबसूरत है आप देख सकते हैं यहां का द्रिश्ट यहां पर हनमान जी राधिक्रिश्न और भी छोटे बड़े मंदिर है यह माताजी का मंदिर मानता यह भी है कि मनियाओ का नाम मांडो रिशी के नाम से मनियाओ पड़ा है आगे हम उनका असरन दिखाएंगे जो इसमें काफी चेंज हो गया है तो चलिए हैं दोस्तों हम आपको आगे का द्रिश्ट से दिखाते हैं कि यहां पर साब सफाई की भी काफी अच्छी बिवस्ता है यह कृष्ण भागवान का मंदिर छोटा सा यह हनमान जी का मंदिर छोटा सा और यहां पर पुरानी मुर्थी है जो जायद खुदाई में मिली होगी यहां पर एक बात और यहां के पुरानी लोग कहते हैं कि यहां पर एक प्रशिद्ध यह मंदिर था यह रादा कृष्ण का मंदिर जो आप देख रहे हैं कि दोस्तों यहां के लोग और भी कहते हैं पुरानी लोग कि यहां पर गहना जंगल गुआ करता था और यहां पर हीरोडो की संक्या बहुत अधिक हुआ करती थी कि यह अब आगे चलते हैं माप सबको आगे का द्रिश से दिखाते हैं कि यहां पर चोटे बड़े विरिच हैं अब चलते हैं मापको एक और मंदिर का दर्शन कराते हैं यह है दुरुगा जी का मंदिर भगन में एक और मंदिर है कि यह दोस्तों हन्मान जी का मंदिर है यह पूरा छित्र रानी धंदी का हुआ करता था जो यहां पर पुराने समय में राज करती थी यह मांडो रिशी का असरम जिनके नाम से मणियाओ का नाम पड़ा है कि माता चुटका देवी इस पूरे छित्र के कुल देवी है कि यहां का दुरिश सकते हैं काफी कि वुब्सूरत दृश है यहां पर हरे बड़ी पिवड़ पह motivate जो आ का मनुरम दृस हमको दिखाते हैं अब साहरे आफ को दिखाते हैं आप दूर्गाजी कामंदिर जो काफी पुराना है यह पर जो ज़स्थाम हो गया है यह है माता दुर्गा जी का मंदिर तो चलिए दोस्तों अब हम आपको हन्मान जी का दर्शन कराते हैं जैश्री राम अब सबका दर्शन हो गया है लगवक अब हम आपको जिनका दर्शन करने के लिए जिनका वीडियो देख रहे हैं आप सब माता चुटका देवी उनका दर्शन कराते हैं दोस्तों हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और अपने दोस्तों प्रसेदारों में शेयर जरूर करे तो दोस्तों आप दर्शन कीजिए माता चुटका देवी जैने चंडिका माता भी कहा जाता है जो दुर्गा माता का ही एक स्वरूप है जै माता दी यह उनका प्राचीन मंदिर है यह मूर्ति भी यहां की काफी पुरानी है जै माता दी दोस्तों यह मंदिर तीन तरफ से तालावों से घिरा हुआ है लेकिन तालावों कोई जलकुम्भियों ने अपने कप जिम कर लिया है अगर जलकुम्भिया नहीं होती तो साइध देखनी मंद्रिस और भी मनमौब होता कि दोस्तों आर्टि जलकौकललाइक सब्सक्राइब और सिर जरूर गरें ऑफ इस अस्थान के वारे में लोगों तक जनकारी जरूर बहुतए हमारे चैनल को लाइक अ? करें और दोस्तों तक जरूर पहुचा है जै मातादी और अगर आप जौनपूर जिले के मनियाओ तैसिल में आए तो इस अस्थान का दर्शन जरूर करें जो काफी मन मुहब्दिर से है यहां का देख सकते हैं जै माता दी